दोस्तो इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं अगर आपके मुबाइल फोन के अंदर आपको notification में आपका data uses देखने को नहीं मिलता है कि आपने अपना data कितना use किया है और आपका data कितना बचा हुआ है वो यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलता है तो इसे problem को कैसे आपे solve करेंगे और आपके notification में आपका data uses setting कैसे enable होगा और कैसे आपको यहाँ पे आपका data देखने को मिलेगा वही मैं आपको एसे वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा और कैसे आप इसे enable करेंगे और कैसे आपके notification के अंदर आपका यह सो होगा पूरा का पूरा details में बताने वाले हैं इसके लिए आपको करने का है सबसे पहले आपको अपने mobile phone के अंदर setting देखने को मिलेगा setting open करना है यहाँ पर setting open करेंगे आपके सामने इस तरह का setting निकल के आ जाएगा अब यहाँ पर आपको करने का है आपको नी सामने यह setting यहाँ पर निकल के आजागी आप यहाँ पर आपको करने का है नीचे आना है जैसे आप यहाँ पर नीचे की तरफ आते हैं तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेता है data uses notification setting तो यह आपके mobile phone के अंदर off होगी तो आपको इस setting को यहाँ से enable कर देना है अगर कोई आ अगर मैं इस setting को यहाँ से बंद कर देता हूं तो हमारे notification में हमारा यहाँ पर data uses से देखने को नहीं मिलेगा कि हमने कितना data आज यूज किया है अगर इस setting को यहाँ से enable कर देंगे तो यहाँ पर आपको आपका data uses देखने को मिल जाएगा कि आपने एक दिन में data कितना पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्नवाद